तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि गुजरात के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, कपास का उत्पादक राज्य है, नमक का उत्पादक राज्य है। तो इसमें से जो ए ऑप्शन है वो क्या है? गलत है, क्योंकि तंबाकू का सबसे ज़्यादा उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है और तंबाकू का जो रिसर्च स्टेशन है राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य अकेले सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफी का उत्पादन करता है? कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु। तो इसका जो आंसर है ए, कर्नाटक जो है सबसे ज़्यादा कॉफी का उत्पादन करता है भारत में। फिर राज्य को चाय का उत्पादक नहीं माना जाता है, असम, पश्चिम बंगाल, केरल, छत्तीसगढ़। तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में चाय का उत्पादन नहीं होता है, इसीलिए कि इसको चाय का उत्पादक नहीं माना जाता है। ठीक है, निम्न में से कहाँ सर्वोत्तम चाय पैदा होता है? तो ऑप्शन है जो जोरहाट, नीलगिरी, दार्जिलिंग, कुछ बिहार। तो इसका सही आंसर वो है सी, दार्जिलिंग में सर्वोत्तम प्रकार का जो चाय का उत्पादन होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस क्षेत्र को भारत का धान का सॉरी चावल का कटोरा कहा जाता है? निम्न में से किस राज्य को भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है? तो इसका जो ऑप्शन है उत्तर पूर्व क्षेत्र, इंडो गंगे क्षेत्र, कृष्णा गोदावरी डेल्टा, केरल और तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर है सी, कृष्णा गोदावरी जो क्षेत्र है उनको चावल का कटोरा कहा जाता है भारत के, इसको याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा कथन असत्य है कि राष्ट्रीय बागवानी मिशन 2005 में शुरू किया गया था, नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। सी है किसान कॉल सेंटर की शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी ने की थी। चीन विश्व में सबसे ज़्यादा अफीम का उत्पादन करता है। तो ये जो है वो गलत है दोस्तों, क्योंकि अफीम का नहीं बल्कि जो तंबाकू होता है उसका सबसे ज़्यादा चीन उत्पादन करता है। बाकी जो तीनों कथन है वो सत्य है। और उत्पादन से संबंधित जो वीडियो मैं बना चुका हूँ ट्रिक के साथ, उसको आप नहीं देखे होंगे तो ऊपर आई बटन को आप क्लिक करके देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है पीस क्लोज का संबंध किससे है? कृषि समझौता से, सिंचाई समझौता से, मत्स्य पालन से, वस्त्र उत्पादन से। तो पीस क्लोज का जो संबंध है वो है कृषि समझौता से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्लू बॉक्स का संबंध किससे है? कृषि सब्सिडी से, एक प्रकार का मशीन, सिंचाई से तकनीकी, एक प्रकार का कर टैक्स। तो इसका सही आंसर है वो है ए, कृषि सब्सिडी से। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है, मतलब कौन सा मैच नहीं है? रबी फसल सरसों ककड़ी, खरीफ फसल मक्का, जायद फसल खीरा तरबूज, नकदी फसल कपास। तो इसमें से जो ए ऑप्शन है वो है गलत है, क्योंकि सरसों जो है वो रबी का फसल है, लेकिन जो ककड़ी है वो जायद का फसल। तो ये ये आ, इसका आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? भारत में, भारत विश्व में फलों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत दुनिया में सब्जी का सबसे बड़ा उत्पादक है। फल और सब्जी और मसालों के उत्पादन को बागवानी कहा जाता है। डी है उत्तर प्रदेश भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो इसका जो आंसर है वो है बी, क्योंकि सब्जी का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है कौन? चीन करता है, और भारत जो है दूसरे स्थान पे है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेट्रॉन कोलोन प्रथा, जिसमें कहवा जो कॉफी होता है कि पुरानी बागवानों को काट कर नए बागवाने लगाने में कम खर्चा पड़ता है, निम्न में से किस देश में प्रचलित है? Colombia, Brazil, Indonesia, Bharat। तो इसका सही आंसर है वो है ब्राजील में प्रचलित है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत यूरिया के मामले में कितना आत्मनिर्भर है? सौ प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, तीस प्रतिशत। तो यूरिया के मामले में भारत जो है वो है सौ प्रतिशत आत्मनिर्भर है, क्योंकि यूरिया का उत्पादन भारत में ही होता है, लेकिन जो पोटेशियम होता है उसका निर्यात, उसका निर्यात किया जाता है। ठीक है, याद, इसको याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रक फार्मिंग का अभिप्राय है रेशम कीट पालन से, अंगूर की खेती से, जलद कृषि से, बागवानी कृषि से। ठीक है, तो ट्रक जो फार्मिंग होता है वो हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड है, तो इसका आंसर आ जाएगा बागवानी कृषि से। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बागवानी कृषि के अंतर्गत नहीं आते हैं, मतलब हॉर्टिकल्चर या जो प्लांटेशन होता है उसके अंतर्गत नहीं आते हैं रबड़, नारियल, चावल, कहवा। तो इसका आंसर आ जाएगा सी, चावल जो होता है वो फील्ड क्रॉप के अंतर्गत आता है और बाकी जो होता है वो बागवानी हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत आता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सामान्यतः खेती की कौन सा पद्धति अपनाई जाती है? शुष्क खेती, मिक्स मिश्रित खेती, रंचित खेती, स्थानांतरित खेती। तो भारत में मुख्य रूप से मिश्रित खेती अपनाई जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्माकल्चर का अभिप्राय है, ठीक, पर्माकल्चर के से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन है व्यापारिक खेती से, सिंचित खेती से, पारिस्थितिक खेती से, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है वो है सी, पारिस्थितिक खेती से। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में झूमिंग खेती किन क्षेत्रों में होती है? राजस्थान, उड़ीसा, तटीय क्षेत्रों में, पूर्व पूर्वोत्तर प्रदेशों में। तो इसका आंसर आ जाएगा डी। ठीक है, जनरली जो पूर्व उत्तर हो, जो प्रदेश हैं जैसे झारखंड हो गया, असम है, सिक्किम है, इसमें झूम की खेती ज़्यादा होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टॉक फार्मिंग का संबंध किससे है? पशु, पशुओं का प्रजनन, अच्छी प्रजातियों के बीज का प्रयोग, दो से तीन वर्षों को, दो, दो या तीन फसलों को एक साथ उगाना, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जो आंसर है वो है ए, पशुओं के प्रजनन से संबंधित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब्जियों की व्यापारिक खेती को क्या कहते हैं?
Sericulture, horticulture, olericulture, silviculture. तो सब्जियों की व्यापारिक खेती को कहा जाता है ओलरीकल्चर, ठीक है, इसको याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटीकल्चर का संबंध किससे है? सिल्क उत्पादन से, अंगूर उत्पादन से, शहद उत्पादन से, ऊन उत्पादन से। तो विटीकल्चर का जो संबंध है वो है अंगूर उत्पादन से, और जो सिल्क का उत्पादन है वो सेरीकल्चर से संबंधित है, और शहद जो है वो एपीकल्चर यानी मधुमक्खी पालन से संबंधित है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि ऑस्ट्रेलिया का मुख्य खाद्य फसल है मक्का, चावल, गेहूं, बाजरा। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को करें लाइक, और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, और पास का जो बेल आइकन है उसको क्लिक करें ताकि मेरे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और इस क्वेश्चन का जो पीडीएफ है मेरे Telegram Group या WhatsApp ग्रुप में आपको मिल जाएगा। Thank you, thank you for watching.